दोस्तों सुशान सिंग राजपूत केस में ये बास सामने निकल कर आई थी जहाँ पहले बड़ा दावा किया जा रहा था कि जब सुशान सिंग राजपूत की शरीर को ले जाने के लिए अस्पिताल तक दो एंबुलेंस आई थी तो उसमें किसी और वेक्टे की भी जान गई थी जिसकी वज़े से दो एम्टे राइवर को ऐसा कौं सा सच था वोस खुपाने के लिए के लिए तो ऑब इसी बात को लेकर बड़ा सा हुआ है जहांब है कि इस बीच कुछ ऐसी खबरे सामने आ रहे ही जिन में कहा गया कि सुशांत के दोस्त और डिरेक्टर संदीब सिंग ने 14 जून से 16 जून 2020 तक कई बार एंबुलेंट ड्राइवर से फोन पर बात चीत की जो सुशांत के शरीर को कूपर होस्पिटल तक ले गया था अब डिरेक्टर के पी आर मैन मेनेजर ने एक ट्विट में इस बात पर अपनी सफाय देते वे कहा है कि संदीब को एंबुलेंज ड्राइवर की और कोल आना सामानी था क्योंकि वह सुशांत की बहन मीतु सिंग के उनके भाई से जुड़ी औप चारिक्ताओं में मदद कर रहे थे इसके अलावा संदीब के नंबर को तोल मेल के लिए एंबुलेंज ड्राइवर के साथ पुलिस नहीं शेयर किया था जिया दोस्तों संदीब के मैनेजर ने ये भी कहा है कि संदीब का फोन जातर समय उनके पास ही था उन्होंने आगे बताया कि एंबुलेंज ड्राइवर ने अपने भुगतान के लिए यानि कि इस परकार से अपनी पेमेंट के लिए 14 जून और 16 जून को डिरेक्टर को फोन किया था यानि संदीब सिंग को कॉल किया था उसके बाद 22 जून 2020 को उनको बगाया भुकतान कर दिया था यानि उनकी बची कुछी पेमेंट थी वो दे दी गई थी यानि कि पेमेंट के लिए आ रही थी जिसकी वज़े से संदीब सिंग बहन मीतू सिंग जो सुषान सिंग की बहन थी उनकी मदद कर रहे थी उनके परिवार वालों की मदद कर रहे थी क्यूंकि मुंबई में वह ज़्यादा परिचित नहीं थे तो इसी वज़े से उनको बारबार ड्राइवर की यह बड़ा खुलासा है कितने जूट है यह तो आने वाला समय बताएगा लेकिन दोस्तों बता दे कि किस पर कार से संदीप साहूं दीपक साहूं यह लिखते हैं कि संदीप और चारिकताओं थे यानि कि किसी रूप से मीटू सींस वाली बात नहीं है कि आखिर एंबुलेश ड्राइवर उन्हें क्यों कॉल कर रहा था उनका नंबर ड्राइवर को पुलिस नहीं शेयर किया था ताकि वो उनसे पेमेंट की बातशीत कर सके नेक्स्ट नाइन लाइफ की रिपोर्ट